दोस्तों, महाराष्ट्र क्या बिहार बनता जा रहा है? क्या महाराष्ट्र में बिहार की तरह ही जंगल राज आ गया है? हालांकि अभी अगर बात करेंगे आप भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से तो बिहार में उनके मुताबिक जंगल राज नहीं है, सब कुछ मंगल हो चुका है क्योंकि बिहार में भाजपा की सरकार आ गई है। लेकिन फिर सवाल ये उठ रहा है कि वहां तो चलिए भाजपा की सरकार अभी आई है तब मंगल राज हुआ है, महाराष्ट्र में क्या चल रहा है? महाराष्ट्र में तो BJP के गठबंधन वाली सरकार है। गृह मंत्री कौन है? देवेंद्र फडणवीस गृह मंत्री हैं। एक नेता को सरेआम लाइव फेसबुक लाइव गोली मारना, क्या इसे तथाकथित मंगल राज कहा जाएगा? दोस्तों, मैं बात कर रही हूं महाराष्ट्र की, और जिस नेता की हत्या की गई LIve कैमरे पर वो कौन थे? शिवसेना यूबीटी संस, शिवसेना यूबीटी के नेता थे वो, और उनकी सरेआम LIve कैमरे पर गोलियों से मारकर, गोलियों से भूनकर हत्या कर दी गई। दोस्तों, मामला कितना गंभीर है और क्या है पूरा मामला, इस खबर में आपको मैं बताऊंगा। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं दी कंटाप। दोस्तों, जिस नेता की मैं बात कर रही हूं वो Uddav Thackeray गुट के नेता थे, नगर सेवक रह चुके थे, उनके पिताजी पूर्व विधायक रह चुके थे उद्धव UddhavThakare गुट से, यानी शिवसेना के आप समझ सकते हैं। तो जाहिर सी बात है देखिए कि कोई ना कोई रंजिश जरूर रही होगी, लेकिन रंजिश जिससे थी उसी ने हमला किया और हमले से ठीक पहले तक वो उस व्यक्ति से, उस नेता से बहुत हंस बोलकर बात कर रहा था। लाइव आकर ये दिखाने की कोशिश की गई कि दोनों में सब कुछ बेहतर हो गया है, दोनों में पहले तक जो तकरार थी वो एकदम नॉर्मल हो गई है, अब कुछ भी गलत नहीं है, कुछ भी आ, आ, जो भी हो, होगा आगे सब कुछ सही होगा, ये सब कुछ कहा जा रहा था दोस्तों उस फेसबुक लाइव में। लेकिन थोड़ी ही देर बाद क्या होता है, जो नेता ये कहते हैं कि सब कुछ ठीक हो गया है और अब मैं इनके साथ मिलकर काम करूंगा, जो हमलावर था वो भी उस वक्त मौजूद था दोस्तों, उसने कहा कि आप चलिए लाइव में कंटिन्यू कीजिए, मैं आता हूं थोड़ी देर में। थोड़ी देर में वो अंदर से आता है, शायद वो अपने हाथ में बंदूक लेकर आता है दोस्तों, और जैसे ही UddhavThakare गुट के नेता उठते हैं सोफे से, वैसे ही उन पर गोलियां बरसानी शुरू हो जाती है। पूरा मामला क्या है आपको बताती हूँ बिना देर के। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त खबर आपको दिखा रही हूँ, क्या कहती है खबर सुनिए। शिवसेना यूबीटी नेता की फेसबुक लाइव पर हत्या, पार्टी ने इसे गुंडा राज बताया है। संजय राउत ने क्या कहा है आगे आपको बताऊंगी, उससे पहले मामला सुन लीजिए क्या था। मुंबई के दहिसर इलाके में फेसबुक लाइव स्ट्रीम करते समय शिवसेना यूबीटी के एक नेता अभिषेक घोसालकर की गोली मारकर हत्या कर दी गई। इनके जो पिताजी हैं, पूर्व विधायक रह चुके हैं विनोद घोसालकर, उनके बेटे हैं अभिषेक घोसालकर।
बेटे थे, शिवसेना यूबीटी के पूर्व नगर नगर सेवक थे। अभिषेक घोसालकर मॉरिस नोरोन्हा उर्फ मॉरिस भाई के साथ फेसबुक लाइव स्ट्रीम कर रहे थे। दोनों प्रतिद्वंदी रहे थे, एक दूसरे के कॉम्पिटिटर रहे थे। दोस्तों, होता यह है कि अभिषेक और मॉरिस के बीच हाल ही में एक समझौता हुआ था और समझौता होने के बाद कहते हैं, साथ मिलकर काम करने की बात कहते हैं उस पूरे मामले पर। बाद में क्या होता है, आखिर में गोली मारकर उसकी हत्या कर दी जाती है, उस नेता की हत्या कर दी जाती है। दोस्तों, इस घटना के बाद शिवसेना यूबीटी ने राज्य में कानून व्यवस्था पर सवाल उठाया है और साफ तौर पर देखिए देवेंद्र फडणवीस को इसका जिम्मेदार बताया है। देवेंद्र फडणवीस से इस्तीफे की मांग की है। देवेंद्र फडणवीस इस वक्त गृह मंत्री हैं, उनके हाथ में महाराष्ट्र का लॉ एंड ऑर्डर है। दोस्तों, बावजूद इसके अगर LIve कैमरे पर किसी नेता की हत्या कर दी जाती है तो कितना गंभीर है। और जो हमलावर था, ऐसा नहीं है कि वो बच गया, बताया जा रहा है उसने बाद में खुद ही सुसाइड कर लिया। वो हमलावर था और थोड़े समय पहले ही वो वर्षा बंगले पर, यानी मुख्यमंत्री के बंगले पर एकनाथ Shinde से हाथ मिलाते हुए आ, दिखाई दिया था, जिसकी तस्वीर भी काफी ज्यादा वायरल हुई और वो तस्वीर संजय राउत ने भी शेयर की। दोस्तों, इस घटना के बाद यूबीटी ने राज्य में कानून व्यवस्था पर सवाल उठाए, देवेंद्र फडणवीस के इस्तीफे की मांग की। शिवसेना यूबीटी नेता संजय राउत ने यह कहा कि महाराष्ट्र में गुंडा राज है। मोरिश नोरोन्हा जिन्हें जिसने अभिषेक घोसालकर को गोली मारी, चार दिन पहले वर्षा बंगले पर था। मुख्यमंत्री ने उनसे मुलाकात की थी। मॉरिस को Shinde सेना में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया था। गृह मंत्री के रूप में फडणवीस पूरी तरीके से विफल हैं, उनको इस्तीफा देना चाहिए। इसके अलावा संजय राउत ने बाकायदा वो तस्वीर भी शेयर की दोस्तों, जो तस्वीर आपकी स्क्रीन पर है। इस तस्वीर को अगर आप गौर से देखेंगे तो इस तस्वीर में आपको जो व्यक्ति लाल कलर के घेरे में नजर आ रहा है दोस्तों, वही है मॉरिस, जिसने शिवसेना यूबीटी नेता की हत्या की है। इस पूरे तस्वीर में अगर आप गौर से देखेंगे तो आ, आगे आपको एक व्यक्ति जो नजर आ रहे हैं वो है एकनाथ Shinde. एकनाथ Shinde महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं। दोनों एक दूसरे से हाथ जोड़ते हुए एक दूसरे के सामने नजर आ रहे हैं। इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि वो व्यक्ति किनके संपर्क में रहा होगा, किनके संपर्क में नहीं। संजय राउत ने कहा कि मैं रोज कह रहा हूं महाराष्ट्र में गुंडों का राज है। उन्होंने आरोप लगाया कि मुख्यमंत्री और उनके लोग रोज गैंगस्टर्स से मिलते हैं, पार्टी में एंट्री देते हैं। गृह मंत्री गायब हो गए, राज्य गैंगस्टर्स के हाथ में है, इसलिए कानून का डर नहीं बल्कि पुलिस को Shinde गैंग की सेवा में छोड़ दिया गया है। इस पूरे मामले के बाद आदित्य ठाकरे ने और शिवसेना यूबीटी विधायक आदित्य ठाकरे ने कानून व्यवस्था की स्थिति पर सवाल उठाया है। उन्होंने भी इसे राज्य में गुंडों की सरकार कहा। दोस्तों, उन्होंने कहा राज्य में कोई कानून व्यवस्था नहीं है, पहले कल्याण में गोलीबारी हुई और अब मुंबई में। इससे पहले दोस्तों भारतीय जनता पार्टी के एक नेता पर आरोप लगा था कि थाने में घुसकर सरेआम उन्होंने गोलियां चलाई थी, गोलियां बरसाई थी। ऐसे में सवाल देखिए सीधा सा है कि आखिर ये सब कुछ हो कैसे रहा है, वो भी महाराष्ट्र में।
महाराष्ट्र में तो कायदे से दो ढाई साल पहले ही मंगल राज आ जाना चाहिए था, तो अभी तक जंगल राज क्यों दिखाई दे रहा है? कैमरे पर किसी की हत्या करना ये क्या मामूली बात है दोस्तों? आप खुद ही बताइए, क्या कैमरे पर किसी की सरेआम हत्या करना, गोलियों से भून देना उसको, क्या इसे ऐसे ही हल्के में लिया जा सकता है? इससे पहले BJP नेता ने जो गोलियां चलाई उस मामले को तो आपने रफा दफा कर दिया, इस पूरे मामले को रफा दफा कैसे करेंगे? अब अगर इसमें खुलासे हुए तो मामला बहुत दूर तक जाएगा दोस्तों। और आपको पता होगा कि अभी ना सिर्फ महाराष्ट्र में चुनाव है बल्कि पूरे देश भर में चुनाव है। ऐसी तस्वीरें, ऐसी खबरें हर राज्य से लगभग लगभग सामने आनी शुरू हो गई है। लेकिन महाराष्ट्र, जो कि आप समझ लीजिए कि इससे पहले तक ऐसी घटनाओं से रहित बताया जाता था, अब ऐसी घटनाएं खुलेआम की जा रही है। खुलेआम अगर किसी नेता की हत्या की जाती है तो उसे क्या कहा जाए, उसे कहां तक सही ठहराया जाए? बिल्कुल सही नहीं ठहराया जा सकता। जैसा मैंने कहा, मामले में जांच होगी, सब कुछ पता चल जाएगा। लेकिन जब तक जांच नहीं होती है दोस्तों, इस पूरी खबर पर, इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।